हेलो दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आयुर्वेद में पौधों से मिलने वाले निर्यास यानी गोंद का बड़ा महत्व है। विभिन्न आयुर्वेदिक योगों में विभिन्न प्रकार के निर्यास इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कीकर का गोंद, जैसे ढाक का गोंद, जैसे मोच रस, जैसे गोंद कतीरा। इसी प्रकार आयुर्वेद में गुग्गुल का भी बड़ा महत्व बताया गया है, जो कि एक प्रकार के पौधे से ही प्राप्त होता है। दोस्तों, ऐसा ही एक गोंद होता है जिसे हम सर्जरस कहते हैं। आज की वीडियो इसी सर्जरस के बारे में है कि सर्जरस क्या होता है, कौन से पौधे से प्राप्त होता है और इसके आयुर्वेदिक गुण कौन-कौन से हैं। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, जो पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं या जो पुराने दर्शक हैं परंतु अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज्यादा से ज्यादा करें। सर्जरस सर्ज नामक पौधे से प्राप्त होता है। सर्ज का पेड़ बड़ा ऊंचा सा पेड़ होता है और दक्षिणी भारत, पश्चिमी भारत में विशेष प्रकार से पाया जाता है। सर्ज का वैज्ञानिक नाम वेटेरिया इंडिका है। सर्ज और सर्ज रस का वर्णन आयुर्वेद के लगभग सभी शास्त्रीय ग्रंथों में किया गया है। अब जानते हैं कि सर्ज का इस्तेमाल किन-किन रोगों में किया जाता है। दोस्तों, सर्ज का प्रयोग यूं तो बहुत सारे आयुर्वेदिक योगों में किया जाता है, परंतु सर्ज रस के पांच मुख्य उपयोग हैं। नंबर एक, ये ग्रहणी रोग में इस्तेमाल किया जाता है। ग्रहणी रोग में क्या होता है कि व्यक्ति जैसे ही खाना खाता है तुरंत ही उसको टॉयलेट जाने की अर्ज होने लगती है, तो ग्रहणी रोग में सर्जरस का प्रयोग किया जाता है। नंबर दो, दाह रोग में हाथों पैरों में अगर जलन रहती है तो उसमें भी सर्जरस के इस्तेमाल से फायदा होता है। नंबर तीन, हड्डी के टूट जाने पर, कहीं पर फ्रैक्चर हो जाए तो उसमें भी सर्जरस का प्रयोग बताया जाता है। माना जाता है कि सर्जरस के इस्तेमाल से हड्डी जल्दी जुड़ जाती है। नंबर चार, अगर जोड़ों में दर्द रहता है तो सर्जरस का इस्तेमाल आपके लिए लाभदायक हो सकता है। इसीलिए सर्जरस विभिन्न ऐसे तेलों का अवयव होता है जो जोड़ों के दर्द में मालिश के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। और नंबर पांच, बहरेपन में, यानी अगर किसी को बहरापन हो तो उसमें भी सर्जरस से लाभ होता है और सुनने की ताकत बढ़ जाती है। इसके अलावा सर्जरस के और भी बहुत सारे इस्तेमाल हैं, जैसे एड़ियों के फटने पे या फिर कहीं से स्किन फट रही हो उसमें भी सर्जरस का प्रयोग किया जाता है। वृद्धि रोग में, टेस्टिस में पानी आ जाने पर, योनि रोग आदि, इन सब में सर्जरस का इस्तेमाल किया जाता है। सर्जरस के इस्तेमाल से माना जाता है कि घाव जल्दी भर जाते हैं। तो दोस्तों, ये थे सर्जरस के मुख्य मुख्य प्रयोग। अब जानते हैं कि सर्जरस का इस्तेमाल कैसे करना होता है। अगर आप इसको निर्यास के तौर पर प्रयोग कर रहे हैं, यानी सीधे गोंद के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं या किसी दवाई में मिलाकर हलवा बनाकर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इसकी मात्रा एक से तीन ग्राम निर्धारित की गई है। अगर आप सर्जरस का प्रयोग डिकॉक्शन यानी काढ़े के तौर पर कर रहे हैं तो 50 से 100 ml का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, सर्जरस आयुर्वेद के वरदानों में से एक वरदान है और बड़े फायदे की चीज़ है। तो दोस्तों, उम्मीद है मेरी आज की वीडियो आपके लिए लाभदायक रही होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।